दिरजा के और आसपास के भिवानी लोहारू के आसपास के सभी लोगों को, माँ-बाप को नमस्ते। मेरा नाम देवेंद्र बल्हारा है और आज हम बड़दू दिरजा में बैठे हैं। आज का जो विषय रहा अपने गांव के लोगों से बात करने का, वो ये था कि आप अपने समाज में एक चीज़ बहुत देख रहे हैं कि आज का जो नौजवान बच्चा है या स्कूल के जो बच्चे हैं, ना तो वो अपने करियर के प्रति सचेत हैं, उनके अंदर गुस्सा बढ़ता जा रहा है, मोबाइल की लत बहुत बुरी तरह से फैल रही है और लगभग हर बच्चा मोबाइल पर बैठा रहता है, वो ज़िद्दी बहुत हो गया है और माँ-बाप को इस बात की बड़ी टेंशन रहती है कि इनका आगे भविष्य में उनका करियर क्या रहेगा, क्योंकि उनके करियर को लेकर के उनका स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, सरकार जो है वो गंभीर दिखाई नहीं देती है और ऐसा नज़र आता है कि जैसे गांव में उनके रोज़गार के लिए कोई साधन अवेलेबल नहीं है और गांव में कुछ नहीं रखा, तो इसलिए लोग अपने बच्चों को या तो शहर में भेज रहे हैं कि तुम वहां जा कर के पढ़ो, या फिर शहर के लोग और इवन गांव के भी अपने बच्चों को ज़मीनें बेच-बेच करके विदेश भेज रहे हैं कि तुम्हारे पास यहाँ कुछ नहीं है। लेकिन असली बात यह है कि जिस देश में हमारा नौजवान जा रहा है वहाँ भी बेरोज़गारी की भारी समस्या है। तो इसका अर्थ ये हुआ कि असल में संसाधनों की कमी अपने देश में नहीं है, बल्कि संसाधनों का बंटवारा जो है वो एक गलत तरीके से किया जा रहा है और हम अपने बच्चों के टैलेंट को रिकॉग्नाइज करके उनके हिसाब से आने वाले समय में उनके जीवन के लिए उनको तैयार नहीं कर रहे, उस शिक्षा का कोई ढांचा नहीं बना रहे। तो Janta Sarkar Morcha की जो एजुकेशन विंग है उसने ये तय किया है कि हम एक ऐसे एजुकेशन सिस्टम पे काम करेंगे जिसमें हर बच्चे को रोज़गार मिल सके। ये कैसे मिलेगा, इसको जानने के लिए आपको समझना पड़ेगा कि हम किस साइंस पर काम कर रहे हैं। मैं आपको बताऊं कि हमारे पास एक ऐसी टेक्नोलॉजी है और उस पर काम करने वाला मैं इंडिया का पहला पर्सन हूं जो कि ग्राउंड पे काम किया जिसने इस बात के ऊपर कि हम तीन साल की उम्र से लेकर किसी भी इंसान के विषय में ये बता सकते हैं कि उस बच्चे को, उस, उस इंसान को परमात्मा ने कैसा दिमाग दिया है, किस तरह के काम करने के लिए उसको पैदा किया गया है और उसके पास क्या टैलेंट है। तो यदि स्कूल में ही उस बच्चे के टैलेंट का पता लगा लिया जाए और उसी के हिसाब से गांव में ये व्यवस्था कर दी जाए कि उसका टैलेंट जैसा हो उसी के अकॉर्डिंगली उसकी ट्रेनिंग हो और उसके जीवन के लिए, तो आने वाले समय में 100% रोजगार वाला एजुकेशन सिस्टम दिया जाना संभव है। और इसी सिलसिले में पूरे हरियाणा और देश भर से सारे जागरूक पेरेंट जो अपने बच्चों से प्यार करते हैं और इन समस्याओं का समाधान चाहते हैं, 24 नवंबर 2024 जो आखिरी रविवार पड़ता है नवंबर का, उस रविवार के दिन तालकटोरा स्टेडियम दिल्ली में सुबह 10 बजे इकट्ठा हो रहे हैं और पेरेंटिंग और एजुकेशन पर एक जबरदस्त सेमिनार किया जा रहा है, जिसमें जो गांव पार्टिसिपेट करेगा उस गांव के लिए 100% एजुकेशन सिस्टम के लिए हमारी पूरी टीम आकर के काम करेगी। आपके नौजवानों की ट्रेनिंग से लेकर बच्चों के टैलेंट पता करने से लेकर के उनके रोजगार के पूरे सिस्टम को तैयार करने तक, और फिर साथ में एक ऐसे शिष्य कुल की स्थापना भी प्रस्तावित है जिसमें दाखिले के बाद बच्चे के रोजगार की गारंटी विद्यालय की होगी। तो आप सभी लोग जो भी अपने बच्चों से प्रेम करते हैं और चाहते हैं कि आने वाले वक्त में हम अपने बच्चों के लिए एक ऐसा सिस्टम बनाएं जो कि उसमें बच्चा हमारा सुखी रहे, तो आप तालकटोरा स्टेडियम में 24 नवंबर को सुबह 10 बजे जरूर पहुंचिए। और जिन लोगों ने Janta Sarkar Morcha का आवेदन लगाया है कर्ज मुक्ति को लेकर के और जो कर्जे में फंसे हैं, जिनसे कर्जा नहीं दिया जा रहा है, उस कर्ज मुक्ति को लेकर के भी एक बहुत बड़ी किताब जिसमें सारे सबूत हम लोग दे रहे हैं, वो किताब की लॉन्चिंग होनी है। तो आप सब लोग 24 नवंबर को तालकटोरा स्टेडियम पहुंचिए और इस बहुत बड़े सेमिनार का हिस्सा बनिए। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।